यह विडियो पूरी तरह पर समर्पित है जो लोग डियलेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं इस बार तो आवेधन करने से पहले पूरी जानकारी जरूर प्राप्त करें और इस वीडियो में पूरी प्रीएफ मैंने डाउनलोड करें कर ली हैं पूरी पीडियोफ ओप को दिखाऊंगा और इस पूरी पीडियोफ को मैंने अपने टेलीग्राम ग्रूप राइटॡेश्य त्राइश्य व्हीं प्र होते हैं तो यहां पे और पी और तक आप्ट आप तहीं काई टेलेग्राम गूरोफ से प्राप्ट सकते हैं फ्री में तो पी दोरा निर्देशी पीडियाउर जरूर जरूर पढ़ने और ये योगीता जिनके पास है वहीं apply कर सकते हैं जिनके पास यह terms and conditions नहीं है जो इसमें दी गई वांचित आपके पास यूगिता नहीं है तो आप इसके लिए apply नहीं कर सकते हैं तो बहुत विशेस्ता ध्यान पूरग समझेगा बहुत important वीडियो आप लोगों के लिए समर्पित है तो बहु पूरा पीडियो प्राप्त कर सकते हैं तो चली एक एक बात पर बात शुरू करते हैं कि क्या योगिता है और कौन कौन सी योग या भरती इसमें apply कर सकते हैं तो पहले पेश से बात करते हूं यहाँ पर देख सकते हैं संख्या आपकी 426 और 2013-25 जून 2019 तो यह 25 तारीक एवलेबल है और 27 तारीक से हर जगन सों को प्राप्त हुई है तो यह परिशा के हैं इन्होंने दो लोगों को निर्देशित क्या है यह आपकी सेवा में निदेशक, राज सैचिक, अनुसंदान, परिशुशन परिशो लखनव यानि SCRT लखनव और सचीव परिशान परादिकारी उत्तरप्रदेश प्रियागराज यानि PNP दो लोगों को निर्देशित यह 25 जून को हुआ है तो किसके लिए विशेयाप का DLT BTC 2019 वो आगामी सत्रों के चैन प्रवेश हेतू ऑनलाइन आवेदन चैन पर क्रिया के सम्मंद में है तो इ सेवा पूर्व दो वर्षी प्रस्क्रिक्शन कोर्स होगा जिसे पूर्मे प्रदेश में बेसिक टीचर सर्टिफिकेट बेसिक टीचर सर्टिफिकेट प्रस्क्रिक्शन के नाम से जान जाता था NCTE निहमावली 2014 परसिष्ट दोग अनुसार अब इस कोर्स को Diploma in Elementary Education यानि DLA कहा जाता है Online आवेदन पत्र के प्रारूप को यह आवेदन पत्र कहा जाएगा तो यह सारी चीजे इसमें विशलेशित है अब यहाँ देखिए आवेदन को त्वारा किसी भी एक जनपद से एक ही आवेदन किया जाएगा उसको त्वारा किया गया आवेदन प्रदेश के समस्त जनपदों के राजिकी है यानि डायेट और निजी डिलर्ट प्रेस्टिक्षन संस्तानों प्रजश है तो मतलब एक ही आवेदन आपको करना है पहले बीटीसी में क्या होता था कि आपको हर जीले के डायेट पर जाना होता था और वहाँ पे अपनी काउंसिलिंग करानी पड़ती थी विशेशता आपको अपलाई करने के बाद भी तो अब यहाँ पे कि आप अपने जीले से जिस जनपद में आप बिलॉंग करते हैं उस जनपद से आप फॉर्म तो फिल अप करेंगे ही लेकिन आपका जो फॉर्म होगा वो जब कॉंसिलिंग करेंगे तो आप अपनी वरीता करम यहनी चैन सूची के अधार पर अपनी वरीता देंगे और आपका पूरा जितने 75 जिले हों सबके ले लिजबल होगा आपका एक ही आवेधन सीटो पे चैन किस प्रकार से होगा तो डिले प्रेस्टिक्शन हे तू अनुमान सीटो आपका कला विज्ञान जो पूरुष महिला का विभाजन किये बिना समस्त आवेधनों का चैन मेरिड द्वारा किये जाएगा यह आपके लिए स्पेशल है तो इसको ध्यान में रखिएगा दूसरा इसमें दिया गया है कि NCTE से मानता तथा प्रदेश सासन से संबंद प्राप्त ऐसी नीजे संस्तानों जो केवल महिलाओं हेतु है में महिला अब्यरती ही चैनित की जाएंगी यह भी तो इस दो चीज इंपॉर्टेंट पहले में क्या है कि कला विज्ञान इस आधार पर और महिला पूरुस इस आधार पर ना चैन होकर आपकी मेरिट करनुसार पहला जो पॉइंट है वो चैन होगा और दूसरा है जहां पे बस महिलाओं के लिए सीट है तो वहां बस महिला अधार प्रेसिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक् कर सकते नहीं कर सकते उसके बारे वे ध्यान पूर्वक समझीएगा कि आप जिनों ने आवेजन पत्र भरने के पुर्व मादमिक सिक्षा परिशत उत्तरपदेश प्रयागराज या सीबेसी या आइसी सी से मानता प्राप्त संस्तान से हाइ स्कूल वह उसके संकक्ष तथा इं तीन की हो यानि आप पास हो चुके हैं आपका रिजल्ट आ चुका हो तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं और इस बार बहुत विशेशत यह निकाला गया है कि इस बार आपको संसोधन करने का मौका नहीं दिया जागा आज के मौनिंग पेपर में आप लोगों को मैंने बताया है तो आज मौका नहीं दिया जाएगा इस बार आप लोगों को कि संसोधन आप करेंगे यह बहुत इंपोर्टेंट है तो जिनका रिजल्ट आ गया होगा फाइनल यर का वहीं अप्लाई करेंगे अगर नहीं आया है तो उसके लिए मैं बता दूँ आपका 11 जुलाई तक च अप्लाई करेंगे यह सबसे बड़ा प्रश्ण चिन है इसके अलावा आप अनुसूचित जाती स्ट या विकलांग पिएच हैं स्वतंतरता संग्राम सेनानी हैं भूतपूर सैनिक स्वें हैं तो अभरतियों को नियूंतम हंकों में 5 प्रतिशत की छूट दी जाएगी आप आपका यह प्रारूप यहीं होगा 10 प्लस 2 प्लस 3 वाला प्रणाली इसी पर लागू होगी पूरी आपके मेरिट और आगे आयू वाला है तो आयू में आपके एक जुलाई को आपके 18 वर्स से 35 वर्स के बीच में होने चाहिए इसके लावा आप सी स्ट है तो जो दो वर्स के स्थाई निवासी हो सबसे पहली बात आगे है कि प्रवेश की समय होने वाले आप ही लेखिये जांच में अभेर्ति को उत्तरप्रदेश में अपने ग्रिय चनपत का सक्षम आधिकारी द्वारा आपके प्रवेश की तितिति तक जारी किया गया निवास प्रवाण अपत तो आपको निवास प्रवाण पत्र आपको जरूर दिखाना पड़ेगा वैलिड निवास प्रवाण पत्र आवेधन का प्रारूप आपको पता है ऑनलाइन पूरा आवेधन आपको प्रक्रिया की जाएगी और निक्स के द्वारा की जाती है निसी वेबसाइट के द्वार डूर्ण आपके जाएंगे दूसरा आपका फिर ओन्वर्ड हो जाएगे तीस अगस्त का आपकी सारी क्रिया क्लाब दो कॉंसिलिंग में ही कंप्लीट हो जाएंगे तो उम्मीद यह है कि इस बार ज्यादा लोग एपलाई करेंगे ही जिस आप से देखा जा रहा थे कि बीएट की तरफ रुजान बढ़ रहा है बढ़ रहा है हाला कि एक स्थिति में हैं थोड़ा से लेवल बढ़ा है लिकिन जिस से बहुत ज्यादा लोगों ने साड़े 6 लाग लोगों ने आवेदन किया फिर साड़े 5 लाग 5 लाग 600 लोगों ने परिक्षा दी उस इदार पर एडमिशन लेने वाले उतने ज्यादा महात्रा में नहीं है और जैसे कहा जा रहा है वो लोग बीटीसी की तरफ रुजान प 5 लुपए है सेस्ट के लिए 3 लुपए और पीएच के लिए 100 लुपए है आपके लिए और ऑनलाइन ही सारी चीज़े होंगी यहां पर और आरक्षन वहीं है आपका आरक्षन से सबसे से सबसे सबसे दिया जा रहा तो वह सारी चीज़ें यहां पर हैं प्रवेश प्रक्रि कि कि अनियम को नियम को के अनसारी किया जाएगा आपके अनसार कोई चीजी में बदलाव नहीं जाया कि वो अगर वो चाहते हैं तो वो सारी चीजे वो देखेंगे कॉल र मजळाए she deformation student के नाम दिये हुए हैं और यह आपके column 1 के जितने हैं आपके column 2 में ही इनके kriya club होंगे जैसे आप वारानस्ती डायट का देखते हैं जो सारना डायट है वहाँ बदोही का भी आपके बदोही नहीं आपके बगल के जनपत का चंदावली जनपत का वहीं पे भी काउंजलिंग होता था तो सारी process क्योंकि वहाँ पर डायट का निर्माण नहीं बदोहीं यहाँ पर column 1 के आप अगर हैं तो उम्मीद करूँगा कि आपका जो भी चीज़े होंगा सत्यापन होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं column 2 के जितने डायट है वहाँ पर बहुत important यह PDF है पूरा अपराप्त करके अच्छे से पढ़ लिजेगा और सुलक की अगर प्रस्टेशनर सुलक के बात करूँ तो अगर private में रहेंगे 41,000 रुपे और आपको government college मिल जागा तो 10,200 रुपे इसके बाद वीडियो बनेगी कि कितने पर चैन होगा कितने पर merit बनेगी इसके भी जल्दी वीडियो आपको मिल जाएगी तो बने रहेएगा हमारसा तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा आपको latest videos की notification सबसे पहले मिलती रही और आप videos देखके अपना पूरी है जीतने भी आपके शंसे हैं उसको दूर कर सकते है तो आगे इसमें हमको देखना है कि और क्या टेबल और एक चार्ट इंपोर्टन सा जिसको आपको दिखाना था मुझे तो देख लीजे ये शुल्क जो आपका लगता है टोटल क्या क्या इसमें शुल्क में होता है वैशे मिंशन तो कहीं दिखता नहीं आपको डारेट बस फीस पेमिंट होती है तो ये पूरी चीजें आपकी इसमें मिंशन होकर तब आती है आपकी टोटल फीस दश जार दोस रुपए और आपकी जो छात्रवाज शुल्क है और अगर आपको मिलता है तो इसका अलग से ये अलग होता है दजर दूसों के लावाँ और देट आपकी यहाँ पे 26 जुन से आज से दोबर से स्टार्ट हो जाएगा और लाज जेट आपकी 11 जुलाई है बाकी आपके जो भी प्रस्ण हों वक्रतिक प्रस्ण है जरूर पूछ ले मुझसे प्रक्सिक्षन आपसे कब से स्टार्ट हो जाएंगे देखें 1st phase का 6 अगस्त पे स्टार्ट हो जाएगा और 2nd phase का आपकी September से आउनवर्ड स्टार्ट हो जाएगा तो यह पूरा है यहां पर देख सकते हैं राजिन सिंग सेंग तो सची उन्होंने यह पूरा मेंशन कर दिया हुआ है तो उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो पशंद आओगा बाकी जो भी इसकी डिटेलिंग है इसको पूरा पीडियेफ हमने अविलेबल करा दिया अपन भी नहीं होगा पूरी अनलेसिस के बाद आपको वीडियो जरू मिल जाएगा सो मैक्शिम शेर कर दीजेगा थैंक्स लौट